आपने पूछा था share india securities में मेरी क्या स्ट्रैटेजी होगी, तो इसमें कुछ पॉइंट्स हैं जो सबसे पहले हमको देखने चाहिए। जो प्रमोटर्स होल्डिंग है वो 52% है, लेकिन उसमें 36.2% जो है इन्होंने प्लेज करके रखा हुआ है। और अगर आप इसके इन्वेस्टर्स पोर्टफोलियो में आके चेक करोगे तो अभी यहाँ पे प्रमोटर्स ने, एफआईआई ने और डीआईआई ने सबने जो है अपना स्टेक क्या किया है, रिड्यूस किया है और बढ़ाया किसने है, रिटेलर्स ने। तो ये एक नेगेटिव चीज़ है। इसके अलावा एक छोटी सी नेगेटिव चीज़ है यहाँ पे सी डब्ल्यू I P जो है कंटिन्यूसली क्या हो रहा है, कम होते जा रहा है। इसके अलावा हर चीज़ ठीक है, फिक्स्ड एसेट बढ़ रहा है, रिजर्व्स बढ़ रहा है। एक छोटी नेगेटिव चीज़ ये भी है कि इसका बोरोविंग्स भी बढ़ रहा है। अब देखिए ये सारी चीज़ें अगर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं तो ऑब्वियसली आपको या तो इस स्टॉक से दूर रहना चाहिए या तो जो आपके एंट्री लेवल्स हैं वो बहुत नीचे के डिसाइड करने चाहिए। ओके, मैं अपने लेवल्स भी बताऊंगा। यहाँ पे देखिए इसका डेट जो है वो भी बहुत ज़्यादा नहीं है और डिविडेंड भी ये कंपनी देती है। इनफैक्ट अगर आप इसके बैलेंस शीट में आके कॉर्पोरेट एक्शन देखेंगे तो यहाँ पे इन्होंने अपने स्टॉक को स्प्लिट भी किया था, जिससे इसका फेस वैल्यू रिड्यूस हो गया था। और इसका मैक्सिमम टाइम का चार्ट देखेंगे तो कभी भी इसने अपने इन्वेस्टर्स को नुकसान नहीं दिया है, हमेशा ये ऊपर ही जाता है। और अभी चूंकि ये यहाँ पे थोड़ा सा फॉल दिखाई दे रहा है तो लोगों को ऐसा लग रहा है कि जैसे ये फॉल हुआ था और रिकवरी हुई थी वैसे ही यहाँ पे ये फॉल होके रिकवरी होगी, जो कि हो भी सकती है, क्योंकि अगर आप इसके पीई रेशियो को देखेंगे तो ये मीडियन के पास इसका पीई जो है वो चल रहा है, लेकिन ईपीएस भी थोड़ा बहुत नीचे आता हुआ दिख रहा है। तो थोड़ी नेगेटिविटी यहाँ पे, थोड़ी नेगेटिविटी इसकी प्लेजिंग में, आ, वो सब देख के हम लोग डिसाइड करेंगे कि इसमें एंट्री कहाँ पे करना है। अब मेरी पर्सनल जो इसमें टारगेट है वो 250 के नीचे ही होगा, ठीक है। 250 के ऊपर मैं इसमें ऐसा रिस्क नहीं लूँगा, ऐसा कुछ इसमें कमाल नहीं हो रहा है, ऐसा कुछ काम नहीं हो रहा है जिसकी वजह से मैं इसके पीछे पागल हुआ जाऊँ, ठीक है। तो इसलिए 250 के नीचे जब ये जाएगा तब हम लोग इसे दोबारा डिस्कस कर लेंगे, या फिर आप अगर एंट्री करना चाहो तो थोड़ी बहुत क्वांटिटी से एंटर करो तो ज़्यादा सेफ रहेगा। और अगर आपको मालूम है कि ये प्लेजिंग क्यों की हुई है और इसे ये कम करने वाले हैं या नहीं, तो आप कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हो। मिलते हैं अगले video में।